नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अखरोट आपकी सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। Akhrot Khane K Fayde जानकर आप यकीनन इसे अपने आहार में शामिल कर लेंगे। अखरोट कब खाएं, अखरोट खाने से क्या फ़ायदा होता है, एक दिन में कितने अखरोट खाने चाहिए, अखरोट में कौन सा विटामिन होता है, इस तरह के सवाल अक्सर पूछे जाते हैं। तो चलिए आज के वीडियो में जानते हैं इन सभी सवालों के जवाब। अखरोट दिल की सेहत के लिए अच्छा होता है। हृदय रोग मृत्यु दर के प्रमुख कारणों में से एक है। हृदय का मुख्य कार्य पूरे शरीर में ऑक्सीजन से भरे रक्त के पर्याप्त प्रवाह को सुनिश्चित करना है। ऐसे में ऐसा आहार लेना ज़रूरी है जो आपके दिल की सेहत के लिए अच्छा हो। अखरोट ऐसे ही फूड में से एक है। आप जो खाते हैं वह न केवल आपके शरीर के वजन को प्रभावित करता है, बल्कि आपके हृदय के स्वास्थ्य को भी प्रभावित करता है। आपको अपने आहार में दिल के अनुकूल खाद्य पदार्थों को शामिल करना चाहिए। कुछ नट्स और बीज हृदय के स्वास्थ्य को बढ़ावा देने के साथ-साथ आपके संपूर्ण स्वास्थ्य को आश्चर्यजनक लाभ प्रदान करता है। अखरोट दिल के अनुकूल नट्स में से एक है जिसे आप अपने आहार में शामिल कर सकते हैं। आइए समझते हैं कि अखरोट दिल के स्वास्थ्य को बढ़ावा देने में आपकी मदद कैसे कर सकता है। अखरोट में दूसरे नट्स की तुलना में A L A omega three fatty acid की मात्रा अधिक होती है, जो एल डी एल कोलेस्ट्रॉल को कम करके स्वस्थ कोलेस्ट्रॉल के स्तर को बनाए रखने में मदद करते हैं और रक्तचाप को भी कम करते हैं। अखरोट सेहत के लिए इसलिए फ़ायदेमंद होते हैं क्योंकि ये आवश्यक पोषक तत्वों और सूक्ष्म पोषक तत्वों से भरपूर होते हैं। इनमें vitamin B, fibre, magnesium, antioxidant और विटामिन ई जैसे पोषक तत्व भरपूर होते हैं। अखरोट सूजन को नियंत्रित करने, वजन घटाने, रक्तचाप को कम करने और आपको एंटीऑक्सीडेंट प्रदान करने में भी मदद करता है। ये सभी गुण एक साथ दिल के स्वास्थ्य को बढ़ावा देते हैं। रोज़ाना एक से दो नट्स सुबह शाम या शाम के नाश्ते के रूप में खाए जा सकते हैं। अखरोट को खाली पेट न खाएं। अखरोट के तेल से पेट में जलन हो सकती है। जो लोग रोज़ाना अखरोट खाते हैं उनके दिमाग की शक्ति बढ़ती है। अखरोट दिमाग को तेज़ बनाता है। अखरोट खाने से टेंशन दूर होती है और नींद भी अच्छी आती है। ब्लड प्रेशर के मरीज अखरोट ज़रूर खाएं। अखरोट खाने से कोलेस्ट्रॉल का लेवल कम होता है। अखरोट का सेवन पुरुषों की प्रजनन क्षमता में वृद्धि करता है।
अखरोट में पाया जाने वाला तांबा हड्डी व नर्वस सिस्टम स्वस्थ बनाने और रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने का काम करता है। अखरोट का सेवन गॉल ब्लेडर में स्टोन बनने के खतरे को कम करता है। अखरोट की तासीर थोड़ी गर्म होती है, इसलिए ज़्यादातर सर्दियों में इसे खाने की सलाह दी जाती है। कैंसर जैसी घातक समस्या को दूर रखने में अखरोट फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। एक मेडिकल रिसर्च के अनुसार अखरोट में पॉलीफिनॉल पाया जाता है, जो कैंसर के खतरे को कम करता है। एंटी कैंसर प्रभाव के कारण यह कैंसर के ट्यूमर को पनपने से रोक सकता है। एक शोध से पता चलता है कि गर्भावस्था के दौरान अखरोट का सेवन लाभकारी सिद्ध हो सकता है। अखरोट में पाए जाने वाले fatty acid, vitamin A, E और बी कॉम्प्लेक्स होने वाले शिशु के मानसिक विकास में मदद कर सकते हैं। अखरोट के विषय में ये असमंजस देखने को मिलता है कि इन्हें भिगोकर खाना बेहतर है या फिर सूखा हुआ। वैसे तो आप इसकी बाहरी परत हटाकर आसानी से स्नैक्स की तरह खा सकते हैं, लेकिन भीगे हुए अखरोट सेहत के लिए अधिक फ़ायदेमंद होते हैं। ओमेगा थ्री फैटी एसिड से भरपूर अखरोट यूरिक एसिड को कंट्रोल करता है।